नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Cricket Junky के एक और नए वीडियो के अंदर। तो गाइस आज की इस वाली वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं अपने super smash league के 23rd मैच के बारे में, जो कि होने वाला है अपना Auckland और Otago के बीच में। आज इस वीडियो के अंदर हम दोनों टीम के बारे में बात करेंगे, दोनों टीम को डिटेल में एनालाइज करेंगे और देखेंगे कौन सी टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो बिना टाइम गवाए चलिए शुरू करते हैं। तो देखो यार, एक काम करते हैं, दोनों टीम के बारे में बात करने से पहले हम थोड़ी सी नजर डालते हैं पॉइंट टेबल पर, देखते हैं दोनों टीम पॉइंट टेबल पर कहाँ पर स्टैंड करती है, जिससे हमें एक ओवरऑल आइडिया पता लगेगा कि हाँ भाई ये दोनों टीम इस वाली लीग के अंदर कैसा परफॉर्म कर रही हैं और आने वाला जो मैच है उसके अंदर में कैसा परफॉर्म करती हुई दिख सकती हैं। तो गाइस हमारी पॉइंट टेबल कुछ इस प्रकार रहेगी, जहां पर हमारी Auckland एसेस दूसरे स्थान पर बैठी है इस वाली लीग के अंदर वेलिंगटन के बाद में। यहाँ पर इस वाली टीम के टोटल सात मैचेस हुए हैं, जहां पर उन्होंने चार जीते हैं, एक हारा है मैच और इनके दो मैचेस अबेंडन हुए हैं। अगर इनके लास्ट तीन गेम को देखा जाए तो वो लगातार जीते हैं और 20 पॉइंट के साथ में 1.5 के नेट रन रेट के साथ में दूसरे स्थान पर बैठे हैं। वही बात करें Otago के बारे में तो Otago यार दूसरे स्थान पर बैठे हैं, बट यार नीचे से बैठे हैं दूसरे स्थान पर, जहाँ पर इनके भी टोटल सात मैचेस हैं, इसलिए इसके अंदर इन्होंने सिर्फ दो ही मैच जीते हैं, चार मैचेस इन्होंने हारे हैं। और इनके लास्ट फाइव मैचेस देखे तो यहाँ पर एक हारे थे, फिर जीते, फिर हारे, फिर जीते, फिर हारे। देन इसके साथ देखें तो इनके दस पॉइंट के साथ में ये यहाँ पर बैठे हैं और इनका net run rate minus two point one three का है। भाई यहाँ पर पॉइंट टेबल को देख के हमें एक चीज तो पता लग रही है अच्छे से कि हाँ भैया अपनी Otago यार थोड़ा सा अपना हल्का कर रही है इस वाली लीग के अंदर। वहीं पर Auckland एसेस जो है वो दूसरे स्थान पर बैठी है इस वाली लीग के अंदर। तो यहाँ पर हम देखें तो Auckland एसेस ने इस वाली लीग के अंदर मात्र एक ही गेम हारा है, वहीं पर अपनी दूसरी टीम Otago चार चार मैच हार के बैठी है। तो यहाँ पर देखें तो अपने Otago की हालत थोड़ी सी बुरी देखने को मिल रही है हमारी इस वाली टीम के लिए। तो ऐसे तो थी हमारे पॉइंट टेबल के बारे में बातें। अभी हम बात कर लेते हैं Auckland एसेस के बारे में। तो Auckland एसेस जो लास्ट तीन गेम हुए हैं यार वो काफी सही गए हैं Auckland एसेस के लिए, क्योंकि जो इनके लास्ट थ्री गेम्स हुए हैं उसके अंदर एक गेम के अंदर तिरपन रन के साथ जीते थे, एक गेम के अंदर आठ विकेट अट्ठाईस बॉल के साथ और एक गेम के अंदर आठ विकेट इक्कीस बॉल के साथ। तो यहाँ पर हम देखें तो Auckland एसेस के जो लास्ट तीन हुए हैं वो लगातार जीते हैं और साथ ही एक अच्छे खासे मार्जिन के साथ में जीते हैं। बात करें जो लास्ट गेम हुआ था वो हुआ था अपना नदर्न डिस्ट्रिक्ट के खिलाफ, जो कि यार इन्होंने जीता था काफी अच्छे तरीके से। साथ ही साथ हमारे बॉलर लॉकी फर्गुसन ने यार लास्ट वाले गेम के अंदर टोटल चार विकेट्स ली थी सामने वाली टीम की, जो कि यार इनको एक काफी अच्छा बॉलर बना देती थी हमारी टीम के लिए। साथ ही साथ हमारे ओपनर खिलाड़ी सीन सोलिया, इन्होंने भी इकतालीस बॉलों के अंदर इकसठ रन बना के हमारी टीम को जिताने के लिए काफी अच्छा योगदान दिया था बैटिंग के अंदर। उसी के साथ में हमारे आए थे रॉबर्ट ऑर्डोनेल। रॉबर्ट ऑर्डोनेल ने यार बनाए थे सैंतीस बॉलों के अंदर इकतालीस रन। तो पर इन दोनों खिलाड़ियों ने मिलकर यार सौ रन के पार स्कोर दे दिया था, जो कि हमारी टीम के लिए काफी बढ़िया स्कोर था। साथ ही साथ लुइस डेलपोर्ट ने दो विकेट और बेंजामिन लिस्टर ने एक विकेट ली थी। तो गाइस ये तो थे हमारी Auckland ओएसिस का थोड़ा सा ओवरव्यू। बात करें Auckland एसेस की प्लेइंग इलेवन के बारे में तो प्लेइंग इलेवन कुछ इस प्रकार देखने को मिल सकते हैं, जहां पर हमें अपने जॉर्ज वॉकर और सीन सोले देखने को मिल सकते हैं। सीन सोले ने लास्ट वाले मैचेस के अंदर एक अच्छी ओपनिंग करी थी, तो इस वाले मैच के अंदर में ओपनिंग करते हुए दिख सकती हैं। Then कोल ब्रेक, कप्तान Robert O'Donnell, William O'Donnell, Cam Fletcher, अपने Ryan Harrison, Darnell French, Lockie Ferguson last वाले मैच के अंदर बहुत बढ़िया बॉलिंग करते हुए दिखे थे। इस वाले मैच के अंदर भी उम्मीद है कि ऐसी बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं। Then Louis Delport और बेन लिस्टर, ये हमारे प्रेडिक्टेड प्लेइंग इलेवन हमारी Auckland के लिए। अभी हम लोग बात कर लेते हैं सामने वाली टीम Otago के बारे में। बात करें हम Otago के लास्ट मैच के बारे में तो वो हुआ था अपना सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट के खिलाफ, जो कि यार काफी बुरी तरीके से हारे थे, जहां पर सामने वाली टीम के Will young और डेन क्लेवर, इन दो खिलाड़ियों ने मिलकर ही डेढ़ सौ रन बना दिए थे, जो कि Otago के लिए काफी बड़ी समस्या का कारण बन गए थे। साथ ही साथ सामने वाली टीम ने टोटल उनको एक सौ अट्ठासी रन का टारगेट दिया था हमारी Otago को, जो कि यार ये पूरा नहीं कर पाए। जहां पर हमारे ओपनर खिलाड़ी मैक्स चू ने चौंतीस रन और ओली वाइट ने तीस रन बनाए और ल्यू जॉनसन ने बाईस रन बनाए। और साथ ही साथ हमारी जो सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट थी उन्होंने हमारी Otago वोल्ट को मात्र एक सौ पैंतीस रन पर ही ऑल आउट कर दिया। तो यहाँ पर देखें तो अपने Otago वोल्ट्स की बैटिंग यार बिल्कुल भी नहीं चली। तो यहाँ पर हम देखें तो यार अपनी Otago की यार बैटिंग फॉर्म में काफी हल्की देखने को मिल रही है और बॉलिंग फॉर्म भी इनकी ओवरऑल ठीक ठाक है। तो यहाँ पर हम देखें तो अपनी Otago की जो बैटिंग फॉर्म है हमें हल्की देखने को मिल रही है और बॉलिंग फॉर्म के अंदर इनके पास थोड़ा सा ठीक ठाक माहौल है। यहाँ पर इनके पास जेक गिब्सन और ट्रेविस मुलर जैसे खिलाड़ी हैं जो कि ठीक ठाक विकेट लेने के यार काबिल हैं। तो यहाँ पर हम देखें तो अपनी Otago को यार थोड़ी सी दिक्कत यार फेस करने को मिलेगी हमारे सामने वाली टीम Auckland एसेस के खिलाफ। अभी हम लोग बात कर लेते हैं अपनी Otago की प्लेइंग इलेवन के बारे में। Otago की प्लेइंग इलेवन कुछ इस प्रकार रहेगी, जहां पर हमारे पास हैमिश रदरफोर्ड देखने को मिलेंगे और जेक गिब्सन देखने को मिलेंगे। हैमिश रदरफोर्ड ठेठ काफी ठीक ठाक प्लेयर है, इस वाले गेम का जरूर देखने को मिलेंगे। Then आएंगे हमारे कप्तान डीन फॉक्सक्रॉफ्ट, मैक्स चू और Dale Philip. Then Lou Johnson आएंगे, ऑली वाइट आएंगे। अपने जो ऑली वाइट थे, ल्यू जॉनसन थे और हमारे मैक्स चू थे, इन्होंने लास्ट वाले गेम के अंदर बस तीस एक रन के आसपास बनाए थे, जो कि तो ठीक ठाक प्लेयर हैं, थोड़ी सी मदद कर सकते हैं और थोड़ी सी अपनी बैटिंग पर थोड़ा फोकस करके अपनी हमारी टीम को थोड़ा सा और रन बनाने के लिए मदद कर सकते हैं। Then Ben लॉक्रॉस और ट्रेविस मुलर, एंड्रू हेजलडाइन और जैकब डफी, ये हमारे खिलाड़ी हमारी इस प्लेइंग इलेवन के लिए जो कि हमें देखने को मिल सकते हैं इस वाले गेम के अंदर। अभी हम लोग बात करते हैं अपने स्टेडियम और पिच के बारे में। बात करें स्टेडियम के बारे में तो ये वाला मैच खेले जाने वाला है अपना Eden Park Outer Oval stadium के अंदर, जो कि अपना Auckland न्यूजीलैंड के अंदर है। बात करें ये वाला मैच कब खेले जाने वाला है, ये वाला मैच खेले जाएगा अपना पाँच शाम के पाँच बजे। बात करें इसकी पिच के बारे में तो इसकी जो पिच है वो थोड़ी सी स्लो पिच है, थोड़ी बॉलर को प्रेफर करती है, खासकर स्पिन बॉलर को अच्छी खासी मदद मिलती है। साथ ही साथ जो हमारा वेदर रहेगा वो यार थोड़ा सा ना तो बारिश के चांसेस भी नहीं है, लेकिन यार धूप भी नहीं होगी, थोड़ा सा क्लाउडी और ह्यूमिड वेदर रहेगा, जिसकी वजह से पिच थोड़ी सी नम रहेगी और बॉलर्स को और भी बेटर परफॉर्मेंस मिलेगी और बैटर्स को थोड़ी बहुत दिक्कत देखने को मिल सकती है। बात करें कितना रन जा सकता है हमारा एवरेज को कितना जा सकता है, तो अराउंड डेढ़ सौ से लेके एक सौ साठ तक का जा सकता है, बल्कि थोड़ा कम ही रहेगा क्योंकि थोड़ी सी स्लो पिच है हमारी। बात करें पहले बैटिंग करनी चाहिए बॉलिंग करनी चाहिए, तो इस वाले मैच के अंदर पहले बॉलिंग करने का डिसीजन बेटर रहेगा, क्योंकि पिच भी अपना बॉलिंग को प्रेफर करती है। साथ ही साथ जो हमारा वेदर है वो भी अपनी यार बॉलिंग को ही प्रेफर करेगा, क्योंकि जो वेदर होगा वो नम रहेगा, पिच जो होगी अपनी ठंडी रहेगी, थोड़ी सी नम रहेगी, जिसके कारण बॉलिंग को अच्छी खासी मदद मिलेगी। बात करें इस वाले गेम के अंदर कौन सी टीम जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं, तो इस वाले गेम के अंदर अपनी Auckland एसेस के जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि हमारी Auckland एसेस की जो लास्ट तीन गेम्स हैं वो अच्छे खासे मार्जिन के साथ में जीते हैं।
साथ ही साथ Otago की यार हमें बैटिंग फॉर्म में बहुत हल्की देखने को मिल रही है। बॉलिंग फॉर्म तो एक बार को ठीक है, लेकिन बॉलिंग फॉर्म भी इतनी अच्छी नहीं है कि वो जो अपनी बैटिंग फॉर्म है, जो उनकी मिडिल ओवर की बैटिंग फॉर्म है, जो लोअर ऑर्डर की बैटिंग फॉर्म है, उसको यार कवर कर सके। तो यहाँ पर हम देखें तुम्हारी जो अपनी Auckland एसिस की यार बॉलिंग और बैटिंग दोनों टीमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रही है। साथ ही साथ पॉइंट टेबल के अंदर भी टॉप पर बैठे हैं। हमारी Auckland एसिस के जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं हमारी Otago के खिलाफ। तो गाइस यही था आज इस वीडियो के अंदर। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद वीडियो को लाइक मार देना। अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है सब्सक्राइब मार देना। मैं आपके लिए ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस लाता रहता हूँ। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।